बिना सुई धागे के नॉर्मल मशीन के ऊपर हमने ये आई बनाए हैं, जो कि रेडीमेड ब्लाउज में होते हैं। वही फिनिशिंग इसमें भी आया है और इसका बहुत ही आसान तरीका वीडियो में बताया है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। बस आपको वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना है ताकि पूरी प्रोसेस आपको अच्छे से समझ में आए। तो चलिए शुरू करते हैं।
नमस्ते, मैं हूं उज्ज्वला और स्वागत करती हूं आप सभी का हमारा हिंदी चैनल creative fashion में। यहां पर आप सिलाई से जुड़े सभी वीडियोस फ्री में देख सकते हो।
आई बनाने के लिए दो पट्टियाँ लेनी है, उसमें से ये एक कम चौड़ी रहेगी पौने दो इंच की, यानी 1.75 इंच, और जो ज़्यादा चौड़ी रहेगी वो सवा तीन इंच रहेगी, मतलब 3.25 इंच। दोनों को एक दूसरे के ऊपर अच्छे से रखेंगे और यहाँ से सिलाई लगाएंगे। तो ये अंतर कितना रहेगा, ये आपको एक इंच रखना है और यहाँ से हम सिलाई लगाएंगे। तो सिलाई लगाते समय हमें बड़ा टाका लेना है, तो उसके लिए हमें नंबर बढ़ाना होगा। तो नॉर्मली हम दो नंबर से सिलाई करते हैं, लेकिन अभी हमें बड़ा टाका चाहिए तो मैंने पाँच नंबर पर लिया है। आपके मशीन में जो भी नंबर का सेटिंग है उस नंबर के सेटिंग को आपको बड़ा रखना है, जैसे कि मैंने पाँच नंबर रखा है। अब हम यहाँ से सिलाई लगाएंगे, मतलब हमारी जो सिलाई है, टाका है, वो बड़ा वाला आएगा। तो ये बड़ा वाला टाका यानी बास्टिंग स्टिच उसे कहते हैं, वो हमने ले ली है। यहाँ से हमने सिलाई लगाई है। तो अब हम क्या करेंगे, देखो इस तरह से पकड़ेंगे और इसको पलट देंगे। तो इससे क्या हुआ, छोटी वाली पट्टी एक तरफ और बड़ी वाली पट्टी एक तरफ चली गई। और जो हमने सिलाई लगाई थी वो सिलाई हम थोड़ा सा कपड़े को खींचेंगे तो ये देखिए इस तरह से गैप नज़र आएंगे। तो ये हमने बड़ा टाका इसलिए लगाए हैं क्योंकि इसके बीच में से हमारे जो आई है वो इजीली अंदर चले जाए। अब क्या करेंगे, हम पैटर्न लेंगे। जिस साइड में हमें ये आई पट्टी लगानी है उस साइड का पैटर्न लेंगे और यहाँ पर रखेंगे। तो ये ब्लाउज़ का पैटर्न मैंने रख दिया। अब हम यहाँ पर मार्क करेंगे। तो जहाँ पर हमें आई लगाने हैं वहाँ पर हम मार्क करेंगे। तो जैसे कि हम ऊपर की गले की पट्टी के लिए थोड़ा सा छोड़ेंगे मार्जिन और फिर उसके नीचे हम आई का मार्किंग करते जाएंगे। पाँच, छः, सात आपको जितना चाहिए उतने आप मार्क्स कर दीजिएगा। अब मैं पैटर्न को साइड में रखूँगी और ये जो निशान है इनको मैं डार्क कर दूँगी। अब ये रेडीमेड आई है, किसी भी टेलरिंग मटेरियल में आपको मिल जाते हैं। अब इन आई को हमें इसके अंदर डालना है। तो मैंने पहले ही दिखाया था, बड़ी बड़े टाकों वाली सिलाई लेने के कारण इस तरह से गैप तैयार होते हैं और इन गैप में से ये इजीली अंदर चले जाते हैं इस तरीके से। ये देखिए बहुत ही आसानी से अंदर चले जाएंगे। इसी तरीके से ये देखो सीधी साइड में आपको ये इस तरह से नज़र आएंगे।
तो इसी तरीके से मैं सारे आई को इसके अंदर डाल कर ले लूँगी। इससे क्या होता है, आई का जो फेस होता है वो सिर्फ ऊपर की तरफ दिखेगा और जो उसका पिछला हिस्सा होता है वो यहाँ पर छुपाए रहेगा। इससे इसका फिनिशिंग भी अच्छा आता है और दिखने में भी ये काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो सारे आईज मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं। आईज मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं। अब मैं सीधी साइड से इसको दिखाऊंगी ये कैसे दिखेगा। अब इस साइड से देखो, ये जो आई है इसका फेस होता है, यानी गोल साइड जो होती है वो बड़े वाले पट्टे की तरफ रहनी चाहिए, इसका विशेष ध्यान रखेंगे। अब मैंने यहाँ पर लिया है सुई धागा। तो आप कहोगे कि सुई धागे की तो कोई ज़रूरत ही नहीं है, जबकि हमें नॉर्मल मशीन के ऊपर सिलना सीखना है। जी हाँ, बिल्कुल नॉर्मल मशीन के ऊपर भी मैं आपको बताऊंगी और सुई धागे की मदद से भी कैसे इसको फिक्स करते हैं वो मैं बताऊंगी, मतलब दो तरीके सीखेंगे। तो पहले क्या करना है, सुई धागे की मदद से इनके जो होल्स होते हैं उनको हमें यहाँ पर टाके लगाकर फिक्स करना है। तो ये देखिए, जो हम नॉर्मली टाका लेते हैं उसी तरीके से मैं टाके ले रही हूँ। एक होल में से दो से तीन टाके या चार भी आप ले सकते हो, मैंने तीन टाके लिए हैं और सेम टाके हमें दूसरे होल में से भी लेने हैं। तो यहाँ पर मैं आपको दो तरीके बता रही हूँ। एक है सुई धागे की मदद से हम इसको फिक्स करेंगे और दूसरा तरीका है जो कि बिना सुई धागे के सिर्फ और सिर्फ हमारे नॉर्मल मशीन के ऊपर इसको कैसे फिक्स करना है। तो बहुत ही आसान तरीके हैं दोनों भी, बस आपको जो आसान लगे आप वो इस्तेमाल कीजिएगा। तो यहाँ पर देखो, दूसरे होल में से भी मैंने तीन टाके लेकर यहाँ पर अब मैं गांठ लगा रही हूँ, जो कि हम नॉर्मली लगाते हैं। तो इस तरीके से धागे में से सुई निकाल कर मैंने यहाँ पर गांठ लगाई है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हो। अब हम धागे को तोड़ देंगे। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगी, यहाँ पर हमारे सात आई लगे हैं, तो उसमें से तीन को मैं धागे से फिक्स करूँगी और बचे हुए जो चार है उनको मैं मशीन के ऊपर किस तरह से फिक्स करते हैं वो बताऊंगी।
हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में ये वाला बेल बटन दबाइए ताकि हर एक वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे और ये बिल्कुल फ्री है।
तो ये आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये जो चार आई है इसे मैंने धागे से फिक्स नहीं किया क्योंकि मैं इसको मशीन के ऊपर सिखाऊंगी और ये जो तीन है इसको मैंने धागे से फिक्स किया है। अब बढ़ते हैं आगे। तो इस साइड की पट्टी को हमें इस तरह से फोल्ड करके लेना है थोड़ा सा नाखून से प्रेस करके लीजिएगा। फिर उसके बाद नीचे की तरफ जो एक्स्ट्रा पट्टी हम रखते हैं उसको भी पूरी तरह से ऊपर की तरफ ले। पूरी तरफ से मेरा मतलब है ये लास्ट में हमारा आई इस तरह से आना चाहिए। तो बची हुई सारी पट्टी को ऊपर की तरफ फोल्ड कीजिए और इस साइड की पट्टी को भी हमें फोल्ड करना है, लेकिन पहले मैंने बताया नाखून से इसे प्रेस करना है। और फिर इस साइड की पट्टी को भी हमें फोल्ड करके लेना है और इसे भी थोड़ा सा नाखून से प्रेस करके लीजिएगा। अब ये तीनों साइड हमने इस तरह से फोल्ड करने के बाद इसे इस तरह से हमें फोल्ड करना है, जिससे ये दोनों साइड बराबर से एक दूसरे के ऊपर बैठ जाए, जैसे आप वीडियो में देख सकते हो। दोनों को अच्छे से मिलाना है, दोनों किनारों को अच्छे से मिलाकर मैं इसको यहाँ पर पिंस लगा कर लूँगी ताकि ये इसी तरह से फिक्स रहे। तो यहाँ पर मैं पिंस लगा कर लूँगी। तो ये रहे पिंस, बस मैं दो ही पिंस लगाऊंगी, नीचे की तरफ एक और इस साइड में एक। तो बस हमारी पट्टी तैयार है। अब मैं इसको सीधी साइड में आपको दिखाती हूँ। तो देखिए ये है हमारी आई पट्टी तैयार। तो जैसे कि आपको अच्छे से याद होगा, हमने ये सिर्फ तीन को सुई धागे से फिक्स किया है और नीचे की तरफ के जो चार आई है इसको हम मशीन के ऊपर फिक्स करना देखेंगे। तो इसको मैं मार्क करके लेती हूँ ताकि हमें अच्छे से याद रहे कि इन चारों को हमें मशीन के ऊपर फिक्स करना है। तो मैं दो तरीके बताने जा रही हूँ, आपको जो अच्छा लगे आप यूज़ कर सकते हो। तो चलिए मशीन के ऊपर, तो हम आ गए हैं मशीन के ऊपर और ये देखिए ये जो फोल्ड वाली साइड है ये नीचे की तरफ रहेगी और ये जो खुली वाली है इसको गले की तरफ लगाएंगे, मतलब ऊपर की तरफ। तो अब हम लेंगे पैटर्न और इस पट्टी को पैटर्न के ऊपर कैसे रखना है देखो। तो पैटर्न को हमें यहाँ से क्वार्टर इंच या जितना भी आपने मार्जिन छोड़ा है उतना फोल्ड करके यहाँ पर रख देना है और यहाँ से हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर थोड़ा कैमरा को क्लोज करके देखेंगे तो ये नीचे के चार जो है हमने मार्किंग करके रखे थे, ये मशीन के ऊपर लगाएंगे, फिक्स करेंगे और ऊपर के तीन जो है वो हाथ से फिक्स किए हैं। तो सबसे पहले मशीन के ऊपर किस तरह से हम इसको फिक्स करेंगे वो देखते हैं। तो यहाँ पर देखो इस पट्टी को यहाँ से फोल्ड करना है पैटर्न को और इसके ऊपर रखना है और फिर हम नीचे से शुरू करेंगे। अब यहाँ पर विशेष गौर कीजिएगा, जबकि हम मशीन के ऊपर आई को फिक्स करने जा रहे हैं तो जब सुई चलेगी ऊपर नीचे तो ये हाथ से हम चाक को घुमाएंगे, पैर से हम पैडल को नहीं चलाएंगे, हम हाथ से चाक को चलाते हुए मशीन को ऊपर नीचे करेंगे, सॉरी सुई को ऊपर नीचे करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने पैटर्न को फोल्ड करके इसके ऊपर रख दिया और अब हम नीचे से शुरुआत करने जा रहे हैं जो कि हमें मशीन के ऊपर फिक्स करना है।
तो देखो सुई को मैं ऊपर नीचे कर रही हूँ हाथ की मदद से, मतलब हाथ से चाक चला रही हूँ मशीन का, पैर से नहीं, क्योंकि हमें जब सुई ऊपर नीचे करती है धीरे धीरे तो हमें अंदाज़ा आता है कि हमें आई को जब सुई टकराएगी तो हम पैटर्न को थोड़ा सा आगे या पीछे कर सकते हैं। अब देखो एक सिलाई मैंने लगा दी, फिर से पैटर्न को मैंने पीछे की तरफ लिया और फिर से टाका लगाया। अब फिर से एक बार मैं इसको पीछे की तरफ रिवर्स लूँगी। ऐसा मैंने तीन बार किया है ताकि हमारा जो आई है वो मजबूती के साथ बैठ सके। तो ये देखिए तीन बार, आप चार बार भी कर सकते हो, लेकिन तीन बार करने से भी ये काफ़ी मजबूती से फिक्स हो जाता है। तो सुई धागे की ज़रूरत यहाँ पर हमें नहीं पड़ेगी। तो अब देखो यहाँ तक मैं मशीन पैर से चलाऊंगी, मतलब आप पैडल से या मोटर से जो भी चलाते हो, और फिर जब आई आता है तब मैं हाथ से चला रही हूँ। तो ये देखिए मैंने आगे जहाँ जितना आई है उतना मैंने हाथ से चलाया है। फिर से मैंने पीछे की तरफ लिया और फिर से मैं यहाँ पर हाथ से चला रही हूँ। फिर से मैंने इसको पीछे की तरफ लिया क्योंकि हमें तीन से चार बार करना है, और फिर से मैं हाथ से चला रही हूँ। अब ये आई हमारा फिक्स हो गया है और काफ़ी मजबूती के साथ बैठ गया है, ये देखिए। अब मैं यहाँ तक फिर से इसको मोटर से चलाऊंगी या पैर से चलाऊंगी। अब हम आई की तरफ आ गए हैं। अब यहाँ पर मैं हाथ से मशीन चला रही हूँ, आप देख सकते हो। एक बार मैंने आगे की तरफ लिया, फिर से मैंने इसको रिवर्स पीछे लिया और एक मैंने टाका लिया, मतलब टाके लिए, और फिर से एक बार पीछे की तरफ लेकर यहाँ पर मैंने इसको तीन बार सिलाई लगाकर अच्छा मजबूत बना दिया है। ये देखिए आप कितना भी खींचोगे तो ये नहीं निकलेगा, काफ़ी मजबूती के साथ बैठ जाता है। तो इसी तरीके से हमें मशीन के ऊपर इन आईज को फिक्स करना होता है। तो फर्स्ट जहाँ पर आई आता है वहाँ पर हमें हाथ से मशीन चलानी है, बाकी आप पैर से या मोटर से जो भी आप मशीन चलाते हो वैसे चला सकते हो। तो ये देखिए मैंने तीन बार आगे पीछे करके इसको लॉक किया है मजबूती के साथ। अब आगे यहाँ पर हमने देखो ये ऑलरेडी फिक्स किया है हाथ से टाके लेके, ठीक है। तो यहाँ पर हमें आगे पीछे मशीन करने की ज़रूरत नहीं, बस हम सिंगल सिलाई चलाएंगे। लेकिन यहाँ पर बारीक टाका होना चाहिए, यानी नंबर छोटा कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर ये आई आया है तो मैं हाथ से चला रही हूँ, ताकि जब भी हाथ से चलाते हैं तो हमें अंदाज़ा आता है कि सुई आई को टकरा रही है, तो हम थोड़ा सा आगे पीछे करके उसको एडजस्ट कर सकते हैं।
तो यहाँ पर देखिए आई आने पर मैं हाथ से मशीन चला रही हूँ, बाकी मैं इसको पैडल से चला रही हूँ इस तरीके से। तो बस इस तरीके से बहुत ही आसानी से हमारे सारे आई यहाँ पर लग चुके हैं और मैंने आपको दो तरीके बताए। अगर आपको मशीन के ऊपर हार्ड लगता है आई को बनाना तो आप हाथ से पहले फिक्स कर दीजिएगा और हाथ से अगर आपको ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग लगता है तो आप मशीन के ऊपर फिक्स कर दीजिएगा। अब देखो नीचे की तरफ हमें यहाँ पर एक सिलाई लगानी है ताकि ये पट्टी अच्छे से बैठ जाए। तो बॉटम में भी मैंने यहाँ पर आगे पीछे करके यानी धागा लॉक करके सिलाई लगा दी और ये पट्टी हमारी बहुत ही फिनिशिंग के साथ और बहुत ही अच्छे तरीके से बैठ गई है। ऊपर का एक्स्ट्रा का कपड़ा मैं यहाँ पर कट कर दूंगी। तो ये देखिए यहाँ पर हमारी हुक और आई पट्टी दोनों लग चुके हैं। हुक पट्टी मैंने ऑलरेडी वीडियो डाला हुआ है तो वो ज़रूर देखिएगा कि मशीन के ऊपर, नॉर्मल मशीन के ऊपर किस तरह से हुक्स लगाते हैं और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी या ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। और यहाँ पर आपने देखा कि आई पट्टी मशीन के ऊपर कैसे लगाते हैं। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और सिर्फ बताना ही नहीं है, इसे ट्राई भी ज़रूर कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से इसे लाइक भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना। Bye bye.